नमस्कार, आज हम जानेंगे कक्षा 10 के पाठ्यक्रम अनुसार कि वृत्त किसे कहते हैं, परिधि, त्रिज्या, जीवा एवं व्यास किसे कहते हैं। इसी क्रम में हम जानेंगे चाप, लघु चाप और दीर्घ चाप। आगे हम पढ़ेंगे वृत्तखंड, वृत्तखंड में लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड में क्या अंतर है। इसी प्रकार से त्रिज्याखंड और त्रिज्याखंड में हम जानेंगे लघु त्रिज्यखंड और दीर्घ त्रिज्यखंड किसे कहते हैं तथा वृत्तखंड और त्रिज्याखंड में क्या अंतर है। हम सब जानते हैं कि वृत्त किसे कहते हैं। हमारे आसपास अनेकों तरह के वृत्त हैं, पर इस सत्र में वृत्तों को और गहराई से जानने की कोशिश करेंगे। चलो, अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, एक वृत्त पाने के कितने तरीके हैं, तो वृत्त पाने का सबसे आसान तरीका है, एक रेखा लीजिए, उसके एक बिंदु को स्थिर करते हुए उसको इस प्रकार से घुमा दीजिए, हमें जो गोल घेरे से प्राप्त आकृति है यही वृत्त है। अब अगर आप परिभाषित करें तो वृत्त क्या है। एक वृत्त जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं उन सभी बिंदुओं का समूह है जिनके बीच एक स्थिर बिंदु से समान दूरी होती है। अर्थात हम परिभाषा के रूप में कह सकते हैं, एक वृत्त उन सभी बिंदुओं का समूह है जिनकी अपने केंद्र बिंदु से दूरी समान होती है। यह बहुत ही सरल है तथा आशा करता हूं कि आप सब जानते भी हैं। अब यदि परिभाषा के रूप में हम जानना चाहें कि वृत्त का केंद्र किसे कहते हैं, तो स्थिर बिंदु को वृत्त का केंद्र कहते हैं। इसी प्रकार वृत्त की त्रिज्या किसे कहते हैं, तो उत्तर रहेगा स्थिर दूरी को वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। इन दोनों बातों से स्पष्ट है, हम पहली बात को कह सकते हैं कि एक वृत्त की परिधि से समान दूरी पर उसके केंद्र में जो बिंदु स्थित है वही उस वृत्त का केंद्र बिंदु है। इसी प्रकार से यदि केंद्र बिंदु से वृत्त के परिधि के किसी भी बिंदु तक की दूरी को हम वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। वृत्त के गुणधर्म बहुत ही दिलचस्प हैं, वो सारे आपस में अंतर संबंधित भी हैं। इस अध्याय में हम वृत्त के बहुत से गुणधर्मों की चर्चा करेंगे और आपके लिए यह अध्याय ज्यामिति के अन्य अध्यायों की तरह ही आसान हो जाएगा। अब एक वृत्त लीजिए, आप देख सकते हैं इस समतल क्षेत्र को यह वृत्त तीन भागों में विभाजित करता है। वृत्त का पहला भाग यह बाहरी भाग है, दूसरा वृत्त बनाने वाला बिंदु पथ और तीसरा यह अभ्यंतर भाग। अभ्यंतर भाग अर्थात बिंदु पथ के अंदर वाला भाग।
यह पूरा अध्याय वृत्त और रेखाओं के परस्पर प्रभाव के बारे में है। चलो हम एक दृश्य देखते हैं और आप इसी के अनुसार समझना। मैं एक वृत्त लेता हूँ और एक रेखा। रेखा को हम कहाँ कहाँ रख सकते हैं? रेखा बहिर्भाग में हो सकती है। अगर मैं इसे ऊपर ले जाता हूँ, जहाँ यह वृत्त से सिर्फ एक बिंदु पर मिल रही है, इसे कहते हैं स्पर्श रेखा और इस बिंदु को कहते हैं स्पर्श बिंदु। यदि मैं इसे और आगे ले जाऊं, जहां एक वृत्त को दो बिंदुओं पर काट रही है, इसे कहते हैं छेदक रेखा। जब दो बिंदुओं पर काटती है तो कहते हैं छेदक रेखा। लेकिन वृत्त के अंदर जो रेखाखंड है उसे कहते हैं जीवा। इन दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा है जीवा। इसे और आगे ले जाओ, जहां केंद्र से गुजर रही है, जहां जीवा की लंबाई अधिकतम है, इसे कहते हैं व्यास। तो यह सब कुछ समझना आसान था। अब आप जानते हैं जीवा क्या होती है, आप जानते हैं व्यास क्या होता है, और आप जानते हैं स्पर्श रेखा एवं स्पर्श बिंदु क्या होता है। चलिए अब देखते हैं वृत्त का वह भाग जो दो बिंदुओं के बीच में हो उसे चाप कहते हैं। ध्यान से सुने, वृत्त का वह भाग जो दो बिंदुओं के बीच में हो उसे चाप कहते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर एक वृत्त बनाता हूँ और ये दो बिंदु लेता हूँ तो इसे कहेंगे लघु चाप और इसे कहेंगे दीर्घ चाप। यहाँ पर पी क्यू जीवा है। अब अगर पी क्यू व्यास है तो दोनों लघु चाप और दीर्घ चाप दोनों बन जाएंगे अर्धवृत्त, और पूरे वृत्त की लंबाई को हम कहते हैं परिधि। परिधि को और गहराई से समझते हैं। अब वृत्त की परिधि क्या है त्रिज्या के अनुसार? यह है दो पाई गुणा त्रिज्या, यानी दो पाई आर. यहाँ पर आर त्रिज्या है। चलिए हम कल्पना करते हैं कि परिधि क्या है। एक वृत्त लेते हैं, इसे काट देते हैं और फिर इसे सीधा कीजिए। इस रेखा की लंबाई होगी दो पाई आर. यह है परिधि। वृत्त की परिधि होती है दो पाई आर के बराबर। यह आपने जान लिया है। अब अगर हम इसका विभाजन करें वृत्त के व्यास यानी दो आर से, तो हमें मिलेगा पाई। तो आपने जरूर सोचा होगा क्या है पाई।
तो अब हम समझ चुके होंगे कि वृत्त की परिधि को वृत्त के व्यास से विभाजन करने पर, अर्थात भाग देने पर जो परिणाम प्राप्त होता है वही पाई है। और आपने पाई का मान तीन दशमलव एक चार एक पाँच नौ अब तक याद नहीं किया होगा किताब से। किसी भी सवाल को हल करने के लिए पाई का मान तीन दशमलव एक चार तक ही याद रखना है, वह उपयोग में लेना है। चलिए अब समझते हैं वृत्तखंड को और त्रिज्याखंड को। सबसे पहले वृत्तखंड और त्रिज्याखंड में क्या अंतर है। चलो एक वृत्त लेते हैं और उसमें एक जीवा लेते हैं। इस जीवा और चाप के मध्य का क्षेत्र है, इसे कहते हैं वृत्तखंड। यह लघु वृत्तखंड है तथा यह दीर्घ वृत्तखंड है। अब इसी वृत्त में यह जो चाप है, इसको अगर मैं दो त्रिज्याओं से जोड़ दूं तो इस क्षेत्र को कहते हैं त्रिज्या खंड। यह लघु त्रिज्या खंड और यह दीर्घ त्रिज्या खंड। इस तरह से आपने समझा वृत्तखंड और त्रिज्या खंड में अंतर। तो आइए अब इन सभी चीज़ों को दोबारा समझें ताकि आप सब इन्हें अच्छी तरह से समझ जाएं। एक वृत्त लीजिए, कल्पना करते हैं यह परिधि है, यह त्रिज्या है, यह जीवा है, यह व्यास है, लघु चाप है, दीर्घ चाप है, लघु वृत्तखंड, दीर्घ वृत्तखंड, लघु त्रिज्याखंड और दीर्घ त्रिज्याखंड। यह बहुत ही सरल है, एक बार फिर से देखते हैं। यह परिधि है, यह त्रिज्या है, यह जीवा है, यह व्यास है, लघु चाप है, दीर्घ चाप है, लघु वृत्तखंड है, दीर्घ वृत्तखंड है, लघु त्रिज्याखंड है और दीर्घ त्रिज्याखंड है। अब मुझे लगता है आप समझ गए। आशा करता हूँ इस प्रकार समझना आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा।